आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। आपके लिए लेके आए Tata Motors के बारे में बहुत अच्छा video, very interesting information and it can be fun as well. चलिए चलकर शुरुआत करते हैं। ये वैल्यू बाइंग है, आइए चलकर हम बात करेंगे। Please consult your financial adviser before investing in trading. सबसे पहली खबर की अगर बात करें, CCI Competition Commission of India ने ऑर्डर की है anti trust investigation against Tata motor. यहां पर Tata Motors की बात करें तो कमर्शियल व्हीकल में एक दिग्गज है अपने आप में और लीडर हैं यहां पर इंडिया में। उन्होंने बताया है कि ये they are abusing its market position while supplying commercial vehicle to some of the dealership in India. तो ये एक चैलेंजिंग पोजीशन हो सकती है Tata Motors के लिए, इस तरह की एलिगेशन आना from the central commission. Tata group usually माना जाता है कि बहुत एथिकल ग्रुप है, बट अगर इस तरह की इंफॉर्मेशन आ रही है तो चैलेंजिंग हो सकता है। Allegation are made by former dealership partner of the company, और उन्होंने कहा है कि यहां पर strict terms around quality and the type of vehicle dealership should stock. Tata Motors worked with affiliate firms while advancing the credit to the dealership. तो यहां पर अंदर की डिस्कशन बातें चल रही हैं। अगर आप क्रेडिट पहले ही दे देंगे उनको तो वो अच्छी बात रहेगी, आपके ही व्हीकल बेचेंगे, वो दूसरी कंपनी की व्हीकल नहीं बेचेंगे। तो ये कह रहे हैं कि इस तरह के डायरेक्शन अच्छी बात नहीं है, इसलिए यहां पर उन्होंने 45 पेज का एक एलिगेशन लगाया है। अब अगर बात करें यहां पर नंबर ऑफ सेल्स की, तो देखिए अप्रैल मंथ थोड़ा सा मंदा रहा है उनका, 15% लोअर वॉल्यूम है, पर टाटा नेक्सन शानदार तरीके से 6,938 कार्स बेची गई हैं। टाटा टियागो 6,600, टाटा अल्ट्रोज 6,600, तो ये सारी की सारी अच्छी तरह से बिक रही हैं इनकी। सफारी इंटरेस्टिंगली नया मॉडल लॉन्च किया है और 1,500 कार उसको भी बेचा गया। तो बहुत अच्छी तरह से इन्होंने यहां पर मेंटेन किए हैं अपने नए मॉडल के लिए, और सुनने में आ रहा है कि अगले 6 मॉडल ये बेचेंगे। Third and the most informative information आप यहां पर देख सकते हैं, विंड मिल रखी गई है कार के ऊपर। ये नेक्सन कार है जो कि एक गुजरात में इसकी पिक्चर खींची गई थी और बताया गया है एज पर our system अगर आप Tata Motors को खरीदते हैं तो Tata Motors can also be fun. देखिए अगर आपको चार्जिंग की जरूरत है तो इन्होंने अपने <laughs> ऊपर ही चार्जिंग लगा दिया है ताकि ऑन the go charging हो जाए, क्योंकि इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर के भी चैलेंजेस हैं, तो उस हिसाब से उन्होंने रखा है। But I don't think it is very efficient being an engineer myself. तो यहां पर एक तो वेट बढ़ जाएगा गाड़ी का, दूसरा जब आप इतना बड़ा उसके ऊपर रेजिस्टेंस लगाएंगे तो उसकी स्पीड भी कम होगी, तो आपको एफिशिएंसी ज्यादा नहीं मिल पाएगी। इलेक्ट्रिक चार्ज तो हो पाएगी थोड़ी बहुत, कहीं बहुत ज्यादा इमरजेंसी है तो उसके लिए कर सकते हैं, बट I think इनकी एफिशिएंसी बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। गुजरात में कई बंदे ने ये काम किया है, तो I thought it will be good for you guys to know this as well. हमारा चैनल काफी पुराना है, 2500 चैनल वीडियो से ज्यादा है। विजय जी ने हमसे पूछा है कि आप कभी लॉस नहीं दिखाते हैं, तो विजय जी आप लगता है नए हमारे चैनल पर, हम पूरा सब कुछ दिखाते हैं, लॉस और प्रॉफिट। ये देखिए 72% गेन हुआ है, बट काफी जगह आपको स्पाइक और डिप मिलेंगे, तो हर दिन प्रॉफिट नहीं होता है, ये बात आपको समझनी है। Tata Motors एक बहुत अच्छी वैल्यू बाइंग है यहाँ पर, इस लेवल पर अगर आपको खरीदे तो देखिए आज का चार्ट बहुत अच्छा बना है Tata Motors का। इसने 293 से शुरुआत की थी और ये 301 तक चला गया है, जो कि एक बढ़िया पहल है, ऊपर जाने की तैयारी कर रहे हैं Tata Motors यहां से।
काफी अच्छा कंसोलिडेशन कर चुके हैं देर से। यहां पर देखेंगे तो देखिए पिछले तीन महीनों से ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि इन्होंने काफी अच्छा कंसोलिडेशन किया है। अपना जो कंसोलिडेशन रेंज है वो तीन सौ तीस से लेकर दो सौ अस्सी के बीच में, तो ये कंसोलिडेशन रेंज है। नीचे के लेवल से ऊपर एक बार कूदा तो फिर ये काफी तेज छलांग लगाएगा। आप अपने पोर्टफोलियो में इसको जरूर बना के रखिए, ये एक बहुत अच्छी वैल्यू पाएंगे लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। और अगर आपको चार वीडियो देखने हैं हमारे चैनल के बेस्ड ऑन योर सिलेक्शन आपके लिए प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत। मंथली सर्विस चाहिए तो मेल ड्रॉप कीजिएगा। Bye guys.